भारत में कोरोना की दूसरी लहर आपको याद होगी, जब किस तरीके से बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हुए, ऑक्सीजन की कमी के कारण लोगों ने अपनी जान गंवाई। वही स्थिति आज चाइना में बनती हुई नजर आ रही है। बता दें कि वहां पर बड़ी संख्या में लोग संक्रमित हो रहे हैं, लाशों की ढेर लगी हुई है। लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह है कि चाइना की सरकार सीधे तौर पर कह रही है कि जिन लोगों की मौत हो रही है या फिर जो लोग संक्रमित हो रहे हैं उन्हें होने दिया जाए। दरअसल वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि चाइना में तीन लहर आएगी कोरोना की और पहली लहर आ चुकी है, और यही कारण है कि वहां की सरकार ये कह रही है कि जो लोग संक्रमित हो रहे हैं उन्हें होने दिया जाए, ताकि जितनी जल्दी लोग संक्रमित होंगे उतनी जल्दी लहर खत्म होगी और दूसरी लहर फिर तीसरी लहर आएगी और उतनी जल्दी कोरोना का खात्मा होगा। वाकई हैरान कर देने वाला पूरा मामला सामने आ रहा है। आपको याद होगा ये वही चाइना है जिसने कोरोना को फैलाने का काम किया था, जिसने तमाम देशों को परेशान करने का काम किया था, और आज वही चाइना अपने जाल में फंसता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन इससे हम सबको भी सतर्क रहने की जरूरत है। हालांकि मकसद ये नहीं है कि हम और आप डरें, लेकिन हाँ, सतर्कता और सावधानी बेहद जरूरी है।